अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं ठीक होंगे। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Saudi अरब की अहम और तरीन ज़रूरी खबरों के बारे में। जैसा कि दोस्तों Saudi गवर्नमेंट की तरफ से 17 फरवरी 2022 तक के लिए Saudi अरब में पर्दा पोशी को लेकर टाइम दिया गया था, लेकिन दोस्तों 17 फरवरी ख़त्म होते ही Saudi अरब में इतनी तेज़ी से Checking चालू कर दी गई है, यानी कि बहुत हार्ड Checking चालू कर दी गई है Saudi अरब में, जिसकी वजह से लोगों का बच पाना मुश्किल हो रहा है। तो दोस्तों ठीक इसी तरह कल Checking के दौरान Saudi अरब में तीन गैर मुल्कियों को सज़ा सुनाई गई है, जो कि दोस्तों आप लोग इस वीडियो में मुकम्मल जानकारी जानेंगे। वहीं दोस्तों दूसरी अपडेट Saudi flight को लेकर वार्निंग जारी की गई है, जो कि दोस्तों अगर आप लोग Saudi अरब से भारत के लिए डायरेक्ट इंटरनेशनल ट्रैवल करने वाले हैं या फिर आप किसी भी flight में कहीं के लिए भी डायरेक्ट इंटरनेशनल ट्रैवल करने वाले हैं, तो दोस्तों खासकर आप लोगों को इस बात का ध्यान रखना होगा, नहीं तो दोस्तों अब आप लोगों के ऊपर भारी जुर्माना लगाया जाएगा, जिसके लिए वार्निंग जारी कर दी गई है। तो दोस्तों अगर आप इन सभी खबरों से रूबरू रहना चाहते हैं तो प्लीज़ इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखें, और अगर आप Channel पर नए हैं तो प्लीज़ Channel को सब्सक्राइब करके Bell icon को प्रेस कर दें ताकि आने वाली हर न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन इसी तरह आपको मिलता रहे। तो चलिए दोस्तों बिना टाइम वेस्ट किए हुए वीडियो को शुरू करते हैं। तो जैसे कि पहली अपडेट आपको स्क्रीन पर शो हो रही होगी, इस अपडेट को वजारत तिजारत यानी कि मंत्रालय की तरफ से शेयर करते हुए जानकारी दी गई है कि Saudi अरब में पर्दा पोशी, पर्दा पोशी यानी कि Saudi अरब में कोई भी गैर मुल्की जो Saudi के नाम पर लाइसेंस लेकर Saudi अरब में कारोबार कर रहे थे, यानी कि अपना बिजनेस और अपना धंधा चला रहे थे Saudi के नाम पर लाइसेंस लेकर, दोस्तों अब जो है उन लोगों को Checking के दौरान पकड़ा जा रहा है, यानी कि जिसमें 17 फरवरी तक के लिए टाइम दिया गया था कि जो Saudi के नाम पर लाइसेंस लेकर कोई भी गैर मुल्की कारोबार कर रहा है तो वो Saudi या उस लाइसेंस को कैंसिल कराए या तो फिर वो अपना कारोबार करे। जिसमें कल Checking के दौरान Saudi में एक खातून अपने नाम पर दो गैर मुल्कियों को इदारा चलाने के लिए लाइसेंस दे रखा था और Checking के दौरान दोनों गैर मुल्कियों और Saudi खातून को जब पकड़ा गया, पकड़कर उन्हें अदालत में पेश किया गया और जुर्म साबित होने पर तीनों अफराद को छः माह की कैद, उनमें से हर एक पर साठ हजार रियाल का जुर्माना भी लगाया गया। इसके अलावा इदारा यानी कि जो दुकान था उसको अस्थायी रूप से बंद कर दिया गया, साथ ही लाइसेंस को हमेशा के लिए कैंसिल कर दिया गया और Saudi खातून को किसी भी गैर मुल्की को कारोबार करने के लिए अपने नाम पर लाइसेंस न देने के लिए भी फैसला किया गया है। और इसके साथ ही इदारा चलाने वाले दोनों गैर मुल्कियों को Saudi अरब से बेदखल यानी कि ब्लैक लिस्ट करके उन्हें Saudi अरब से बाहर भेजने के लिए सज़ा सुनाई गई है। यानी कि दोस्तों कुल मिलाकर देखा जाए तो अब Saudi अरब में कोई भी गैर मुल्की अपना कारोबार नहीं कर सकता है। तो अब बात कर लेते हैं Saudi flight को लेकर जो अपडेट जारी किया गया है, जैसे कि आपको स्क्रीन पर शो हो रहा होगा। इस अपडेट को Saudi पब्लिक प्रोसिक्यूशन की तरफ से शेयर करते हुए जानकारी दी गई है कि कभी-कभी ऐसा देखा जाता है कि प्लेन में लोग चढ़ते ही एक दूसरे से मारपीट करने लगते हैं या फिर गाली गलौज करने लगते हैं या flight को नुकसान पहुंचाने की कोशिश करते हैं। तो दोस्तों प्लेन पर किसी तरह का वायलेंस और मारपीट बिल्कुल बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। इन्होंने आधिकारिक ट्विटर हैंडल पर भी यह जानकारी शेयर कर दी है।
जिसमें उन्होंने कहा है कि इस तरह की हरकत करने वाले लोगों को सज़ा दी जाएगी। सज़ा के रूप में आरोपी को पाँच लाख रियाल तक का जुर्माना लगाया जाएगा। इसके साथ ही पाँच साल की जेल हो सकती है। किसी भी यात्री या क्रू मेंबर के साथ बदसलूकी करना आप लोगों को भारी पड़ सकता है। तो दोस्तों प्लीज़ जो भी लोग ट्रेवल कर रहे हैं, किसी भी फ्लाइट में ट्रेवल कर रहे हैं, तो दोस्तों सावधान रहें और जुर्माना से बचें।